Hello friends, welcome back to my channel training and trick. आज मैं अपनी वीडियो में बताने वाला हूँ Air Compressor के बारे में कि Air Compressor को कैसे मेंटेन रखते हैं, वो सारी बातें इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। देख पा रहे हो आप, यह है Air Compressor, अभी रनिंग में है, देखिए ये रन कर रहा है। यह है मेरा वॉल, ये मेन वॉल है, इससे पूरा पूरा प्लांट सप्लाई देता है हवा का। अगर ये वॉल बंद कर देंगे तो प्लांट में हवा बंद हो जाएगी। ये दो पाइप है, दो पाइप के थ्रू पूरा एयर जाती है प्लांट में। ये ओपन है और ये क्लोज है, ठीक है। अब मेंटेन करना है आपको डेली। ये ड्रेन पाइप है, यहाँ से आपको पानी निकालने का है डेली। देखिए कैसे करते हैं। अगर आप जैसे इसमें पानी नहीं निकालेंगे तो आपका पूरा कंपोनेंट जैसा न्यूमेटिक सिलेंडर है और सोलेनॉइड वॉल है वो डैमेज हो सकता है। तो ये डेली आप, आपको करना है। और इसके ये देखिए हवा का प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है, तो इसके सामने आप कुछ लाइए नहीं, जैसे आप सामने खड़े हो गए तो ये चीज़ से आप बचिएगा, बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है इसमें। ये देखिए पूरा ड्रेन हो रहा है पानी, ये देख पा रहे हो आप लोग। ये देखिए अब इस वॉल को बंद कर देना है, पूरा ड्रेन हो गया। अब ये वर्किंग में है। ये दोस्तों प्रेशर गेज का मीटर है, यहाँ पे ये शो करता है कि एयर प्रेशर कितना है। नॉर्मली छः से आठ बार रहना चाहिए, यानी छः पर जाएगा तो ये स्टार्ट हो जाएगा और आठ पर जाएगा तो ये स्टॉप हो जाएगा। तो ये श्योर हो जाएगा आपको। जैसे सपोज़ मान लीजिए हवा प्रॉपर नहीं आ रहा है तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितना हवा मेरे Compressor में हवा आ रही है। तो नॉर्मल एक एम क्यू का ये मेरा प्लांट है, तो हवा इसमें छः से आठ बार तक है। देखिए सपोज़ मान लीजिए जैसे ये Compressor चल रहा है, अब मुझे बाहर जैसे इसमें कुछ काम करना है तो यहाँ से ये लीवर है एक, तो यहाँ से बंद कर सकते हैं आप कि दोबारा चालू ना हो। जैसे मान लीजिए जब हवा कम हो गया तो ये ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा, तो यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। जैसे ये अभी मैं बंद किया हूँ, ये यहाँ पे स्विच है, यहाँ पे रोटेट करेंगे तो ऑन ऑफ होता है। अभी मैं ऑन कर रहा हूँ, अभी ये ऑन हो गया है Compressor, जैसा आप देख पा रहे हो।
अभी देखिए इसको हफ्ते दो हफ्ते में ये इंजन का ऑयल चेक करना है कि ऑयल कितना है। जो रेड बता रहा है इसके बीच में रहना चाहिए। गोल गोल रेड है, इसका oil level बताता है यहाँ पे इंजन ऑयल का, तो यहाँ पे शो करना चाहिए। ये देखें, अभी आइए ये चेक वॉल है। ये हफ्ते दो हफ्ते एक महीने में आपको चेक करना है कि ये सेफ्टी सेफ्टी स्विच काम कर रहा है कि नहीं। अगर ये रिंग से ये पुल करेंगे तो इसमें से हवा की आवाज़ आएगी, यानी ये सही है। ये इसलिए दिया जाता है, सपोज़ मान लीजिए आपका कंटिन्यू चल रहा है, Compressor चल रहा है, ठीक है, और आठ के जी भी स्टॉप होना चाहिए, बट वो आठ के जी पे स्टॉप नहीं हो रहा है, दस के जी चला गया, बारह के जी चला गया, तो जब ज़्यादा हवा हो जाएगी तो ये से यहाँ पे ऑटोमेटिक प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पे सीटी बजने लगेगी, यानी हवा यहाँ से लीक करने लगेगी बहुत तेज़। तो ये सेफ्टी स्विच है, तो इस चीज़ को जो है पुल करके हमेशा चेक करना है कि ये जाम तो नहीं है। देखिए ये मैं पुल किया, यहाँ से हवा की आवाज़ आएगी, यानी ये सही है। एक और है, ये देखिए, इसको दो तीन महीने में इसको चेक करते रहना है, और नहीं तो एक्सीडेंट भी हो सकता है। जैसे अभी ये सीटी नहीं बज रहा है तो ये इस टैंक में हवा का प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाएगा और ये टैंक फट भी सकता है। तो ये ये इसलिए दिया है ये स्विच।
ये वॉल बंद है और Compressor आपका ऑन है। छः बार और आठ बार पे मान लीजिए आपका इंजीनियर सेट किया है, यहाँ छः छः पे जो है स्टार्ट हो जाना चाहिए और आठ पे स्टॉप हो जाना चाहिए। तो ये Compressor कंटिन्यू चल रहा है। कंटिन्यू चलने का मतलब ये कि आठ पे जा, जाके ये स्टॉप नहीं हो रहा है और प्रॉपर हवा नहीं बना पा रहा है। अगर ये वॉल बंद है तो आपका ये Compressor कुछ डैमेज है, यानी Compressor को दिखाना पड़ेगा। और अगर ये वॉल ओपन है फिर भी एयर कंटिन्यू चालू है, बंद नहीं हो रहा है, आठ पे भी बंद नहीं हो रहा है, या तो आप जाके देख सकते हो अपना प्रेशर गेज में कि कितना बता रहा है, यानी आठ पे बता रहा है तो सही है, स्टॉप हो जाएगा। अगर नहीं स्टॉप हो रहा है, कंटिन्यू चल रहा है, तो आपको करना क्या है कि प्लांट में कहीं एयर लीक होगी तो वहाँ से आप उस एयर को स्टॉप करिए, नहीं तो वो कंटिन्यू चलता रहेगा ये वो Compressor, और उसकी वजह से आपका Compressor ख़राब हो सकता है। यानी नॉर्मल पोजीशन में Compressor स्टॉप और स्टार्ट होना चाहिए, यानी छः पे स्टार्ट होना चाहिए और आठ बार पे स्टॉप हो जाना चाहिए। अगर ये सिचुएशन में नहीं हो रहा है, यानी कंटिन्यू चल रहा है Compressor, तो इसका मतलब ये है कि एयर जो है आपका लीक कर रहा है। ठीक है दोस्तों,
अभी मैं बताता हूँ आप लोगों को, ये एलजी का दूसरा मॉडल है, यानी ये नया मॉडल है। ये हंड्रेड लीटर का टैंक है।
इसका मॉडल थोड़ा अलग है, वो भी एलजी का था, ये भी एलजी का है। देख पा रहे हो आप प्रेशर गेज, ये देखिए। और यहाँ पे जो सेफ्टी स्विच है एयर का, इस साइड पर दिया हुआ है। उसमें क्या था ये मैं आपको बताया, इसमें तो ये मैं बता रहा हूँ, ये ये चीज़ यहाँ पे है। और इसका ड्रेन वाला किधर है एयर का, यहाँ पर नहीं दिया है, तो ये इसके नीचे है। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे रहेगा, फिर उसको आप ओपन करके पानी को ड्रेन कर सकते हैं। ये फ़ैन जो आप देख रहे हो, ये इंजन और Compressor को कूल करने में काम आता है। ये है एयर फिल्टर, इसमें वो हफ्ते दो हफ्ते में, एक महीने में इसको खोल के थोड़ा सा ऑयल इसमें डालना पड़ेगा। ये देखिए, ये मेन लाइन गई है प्लांट में।